नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पर डेली की तरह यहाँ पर जीके का टेस्ट लगाएंगे, जो कि काफ़ी अच्छे प्रश्न होते हैं और डेली टेस्ट आपको सुबह यहाँ पर सात बजे आ जाता है। और याद रखिएगा, रात साढ़े आठ बजे यहाँ पर आपको हिंदी का फुल टेस्ट कराया जाता है। तो रात साढ़े आठ बजे हिंदी का फुल टेस्ट आप लगा सकते हैं और बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपका पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित उपयोग के लिए किया था। यहाँ पर देख सकते हैं स्वर्ण सिक्के हैं, लेकिन पॉइंट दिया है नियमित उपयोग के लिए किया गया था। तो यहाँ पर याद रखिएगा, नियमित उपयोग के लिए किया गया था, जो कि आपके स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन या आपके किया था। आपके ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर ए नंबर विम कडफिसेस। ठीक है, विम कडफिसेस जो कि कह सकते हैं ये कुषाण वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है और इसने सोने तथा तांबे के सिक्के भी चलवाए थे। याद रखिए एक पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण होता है इसे कि भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के चलाने का श्रेय विम कडफिसेस को ही दिया जाता है। ठीक है, शुद्ध सोने के सिक्के इनके समय चले थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि गाय का दूध पीले सफ़ेद रंग का होता है, जिसका कारण उसमें निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति होती है। अर्थात पूछा है गाय का दूध पीला होता है, इसका कारण क्या है। तो याद रखिए कि गाय के दूध में एक प्रोटीन पाई जाती है, वो प्रोटीन कौन सी है, इसे बोलते हैं हम लोग केसीन। ठीक है, केसीन नामक एक प्रोटीन पाई जाती है जिसके कारण दूध का रंग क्या होता है, हल्का सा पीला हो जाता है। ठीक है, चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि परम भागवत उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक था। परम भागवत उपाधि धारण, याद रखिए ऐसे क्वेश्चन बहुत आते हैं। और परम भागवत की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक, प्रथम शब्द दे दिया है ना यहाँ पर, तो प्रथम गुप्त शासक जो था वो आपका चंद्रगुप्त द्वितीय था। ठीक है, कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय था, इसने धारण किया था। और भी उपाधियां थी जैसे विक्रमादित्य, ठीक है, विक्रमांक, ठीक है, ऐसी भी ढेर सारी कह सकते हैं इन्होंने अपनी उपाधियां धारण की, किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक थे? विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक ये थे, याद रखिए आपके धर्मपाल। ठीक है, ये आपके पाल वंश के संस्थापक थे। पाल वंश के आपके सॉरी पाल वंश के कह सकते हैं ये गोपाल जो थे पाल वंश के शासक थे गोपाल। और कह सकते हैं इसके बाद धर्मपाल जो कि पाल वंश के राजा हुए, उन्होंने विक्रम विश्वविद्यालय की स्थापना आपका करवाया था। ठीक है, तो यहाँ पर ये पॉइंट बिल्कुल सही था कि पाल वंश संस्थापक थे गोपाल, लेकिन धर्मपाल जो हैं इन्होंने विक्रम विश्वविद्यालय की आपकी स्थापना करवाया था। दोनों पॉइंट आपके क्लियर हुए। चलिए अगला है, इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? Indian Indian home rule society की स्थापना कब हुई थी? फाइव का जवाब।
और यहाँ पर फाइव का ऑप्शन राइट आपका जो सही जवाब हो जाएगा वो आपको हो जाएगा डी नंबर 1905 ईस्वी में हुई थी। ठीक है, 1905 में कहाँ पर हुई थी? तो आपके लंदन में हुई थी इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना। ठीक है, और इसे 1905 में इंडिया हाउस का निर्माण करवाया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंगेज खां का मूल नाम बताइए। काफ़ी प्यारा क्वेश्चन है, चंगेज खां का मूल नाम। और चंगेज खां का जो मूल नाम है वो क्या था? तो याद रखिए बचपन, मतलब चंगेज खां के बचपन का नाम था तेमुचिन। क्या नाम था? तेमुचिन। तो यहाँ पर मूल नाम क्या हो गया इनका? तेमुचिन। तो मूल नाम और कह सकते हैं बचपन नाम एक ही है यहाँ पर। ठीक है, चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन है कि सुप्रसिद्ध मध्यकालीन संत शंकर देव संबंधित थे। यहाँ पर शंकर देव हैं जो कि आपके किस संप्रदाय से संबंधित थे? इन्होंने भक्ति आंदोलन में साथ दिया। और ये भक्ति किस आंदोलन से? तो आपके वैष्णव संप्रदाय से संबंधित थे आपके शंकर देव। ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में आलू का अनुसंधान केंद्र किस जिला में स्थित है? ये क्वेश्चन बहुत ही बार पूछा गया है। तो यहाँ पर देखो उत्तर प्रदेश में आलू का अनुसंधान पूछा है, ठीक है, तो यहाँ पर निर्यातक जोन नहीं पूछा है, अनुसंधान पूछा है। निर्यातक जोन पूछ लेता तो क्वेश्चन बदल जाता, आंसर उसका दूसरा होता। यहाँ पर अनुसंधान केंद्र पूछा है और जो अनुसंधान केंद्र है वो आपके मेरठ में है। ठीक है, कहाँ पर है? मेरठ में, याद रखिएगा। ठीक है, और मेरठ की एक जगह पड़ती है मोदीपुरम। ठीक है, मोदीपुरम में है और इसकी स्थापना जो हुई थी वो उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? दोस्तों यहाँ पर याद रखिएगा, पॉइंट कभी-कभी ऐसे दे देता है नहीं शब्द, तो यहाँ पर नहीं शब्द दिया है। देखते हैं, पहला दिया है मोतीलाल नेहरू ने रिपोर्ट प्रस्तुत की, बिल्कुल सही है। एम के गांधी ने चंपारण आंदोलन में भाग लिया। S C Bose forward bloc की स्थापना की। एम ए जिन्ना खिलाफत आंदोलन से जुड़े थे, क्या बात ये सही है? तो यहाँ पर याद रखिएगा आपके नाइन का ऑप्शन डी ये आपका गलत हो जाएगा। उन्नीस सौ उन्नीस के खिलाफत आंदोलन में मोहम्मद अली और शौकत अली ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाए थे, न कि आपके एम एस जिन्ना ने। ठीक है, इन्होंने भाग नहीं लिया था। भाग किसने लिया था? मोहम्मद अली और शौकत अली, इन दोनों ने भाग लिया था। एम ए जिन्ना ने भाग नहीं लिया था। ठीक है, तो इसका जो आपका जवाब हो जाएगा आपका डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? और याद रखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो पहले अध्यक्ष बने थे ये आपके 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को बम्बई के आपके ग्वालियारा टैंक में जो गोकुल दास तेजपाल, तेजपाल संस्कृत कॉलेज में आपकी स्थापना हुई थी और ये थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो इससे क्वेश्चन ढेर सारे बनते हैं, जो हमने अभी बताया कि कभी-कभी पूछ लेता है कहाँ पर स्थापना की गई थी, बम्बई में की गई थी। कब की गई थी? तो 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को की गई थी। कहाँ पर की गई थी? तो बम्बई की एक जगह है गोलियारा टैंक, वहाँ पर एक संस्कृत कॉलेज है, कौन सा? गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में की गई थी। समझ में आ गया होगा सभी क्वेश्चन। चलिए और आप लोग वीडियो भाई लाइक कर दीजिए, अभी तक जिन लोगों ने नहीं किया है वीडियो लाइक, लाइक ज़रूर करिएगा, इससे हम लोगों को थोड़ा मोटिवेट मिलता है। ठीक है, हम लोग आपको फ्री शिक्षा दे रहे हैं तो इससे एक उम्मीद करते हैं कि आप लोग अगर वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक करिए करिए, सपोर्ट किए। ठीक है, चलिए यहाँ पर दिया है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है, सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, यहाँ पर आपका पहला दिया है पॉइंट हावड़ा संयंत्र प्रकरण जो कि 1910 में हुआ था, बिल्कुल राइट है। विक्टोरिया षड्यंत्र प्रकरण जो कि 1914 में था, ये भी सही है। लाहौर षड्यंत्र प्रकरण ये भी आपको 1916 और 1930 में हुआ था। काकोरी षड्यंत्र प्रकरण 1924, क्या ये जवाब सही है? तो याद रखिए काकोरी षड्यंत्र जो आपका था ये 9 अगस्त 1925 को, डेट याद रखिएगा 9 अगस्त 1925 को हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन नामक क्रांतिकारी संगठन द्वारा लखनऊ सहारनपुर संभाग के काकोरी स्थान पर 8 टाउन ट्रेन पर डकैती डालकर सरकारी खजानों को लूटा गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से किसने Indian society of oriental art की स्थापना की? तो Indian society of oriental art की स्थापना ये जो किया था, ये किया था आपके अवनींद्र नाथ टैगोर ने। ठीक है, Indian society of oriental art की स्थापना किसने की थी? अवनींद्र नाथ टैगोर ने किया था। ठीक है, और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि ब्रिटिश सरकार द्वारा लंदन में भारतीय नेताओं का प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब बुलाया गया? तो यहाँ पर देख सकते हैं लंदन में आपके तीनों गोलमेज सम्मेलन हुए थे और प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो आपका हुआ था वो आपका कब हुआ था? यहाँ पर जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी 1930 में हुआ था। ठीक है, 1930 में आपका हुआ था। इसकी जो घोषणा हुई थी वो इकतीस अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को की गई थी, जो कि वायसराय लॉर्ड इरविन के द्वारा। हो, और यहाँ पर कह सकते हैं 1930 में इनकी प्रथम गोल सम्मेलन बुलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1905 में क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत संगठित किया गया था। तो अभिनव भारत, जो अभिनव भारत था इसे संगठित किया गया था आपकी कहाँ पर? यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि डी नंबर महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में जो आपकी अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में एक जगह पड़ती है नासिक, ठीक है, नासिक में मित्र मेला की स्थापना आपकी हुई थी और यहाँ पर उन्नीस सौ, सॉरी, अठारह सौ निन्यानवे में आपके यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन the problems of the far east नामक पुस्तक के लेखक हैं? The problems of the far east नामक पुस्तक के जो लेखक हैं वो आपके कौन से हैं?
तो the problem of the Far East नामक पुस्तक के लेखक आपके कर्जन है। कौन है भाई? कर्जन। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला, लंदन में आयोजित निम्नलिखित गोलमेज सम्मेलन सम्मेलनों में से किसमें महात्मा गांधी उपस्थित थे? तो यहाँ पर देख सकते हैं तीन में तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे और यहाँ पर महात्मा गांधी जो उपस्थित हुए थे वो उपस्थित हुए थे आपके द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। ठीक है, ये 12 नवंबर 1930 से आपके 19 जनवरी 1931 तक आपके लंदन में के Saint Saint George Saint George जो पैलेस है उसमें आपका किया गया था। ठीक है, चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगले हैं कि बंकिम चंद्र चटर्जी की प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ का कथानक आधारित है। यहाँ पर बंकिम चंद्र चटर्जी का उपन्यास जो है आनंद मठ, इसको जो कथानक है, ठीक है, ये जो आधारित है वो किस पर आधारित है? याद रखिएगा ये सन्यासी विद्रोह पर आधारित है। किस पर आधारित है? सन्यासी विद्रोह पर आधारित है। जो मूल कथा है ये सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में पूर्णिमा दानपुर और तिरहुत में अंग्रेज और स्थानीय मुस्लिम राज्य के विरुद्ध सन्यासियों के विद्रोह की घटना का वर्णन आपका यहाँ पर मिलता है। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक अध्यक्ष थे। अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक अध्यक्ष, और अठारह का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, स्वामी सहजानंद सरस्वती। बहुत बेहतरीन प्रश्न है, चाहे किसी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, हमारे चैनल पर आपको पुलिस से लेकर आपको UPPCS तक यहाँ पर आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। बेहतरीन लाजवाब क्वेश्चन होते हैं, तो आपका जवाब यहाँ पर आपका बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड रिलीजन्स में भाग लिया था। यहाँ पर देख सकते हैं विवेकानंद ने शिकागो में एक भाषण दिया था और उसमें जो सम्मेलन में पहुँच गए थे इक्कीस दिन में, तो याद रखिएगा ये आपके अट्ठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शिकागो में जो संपन्न हुआ था विश्व धर्म सम्मेलन, इसमें इन्होंने अपने भाषण से विश्व की ख्याति प्राप्त करने के मतलब अपना मूल नाम जो था नरेंद्र दत्त था, तभी इनका नाम जो हुआ था चेंज करके इन्होंने अपना कह सकते हैं इनका जो नाम लिया गया था स्वामी दयानंद, ठीक है, वो विवेकानंद, वो यहीं से आपको मिला था। इसके पहले इनको नाम जो दिया जाता था अर्थात मूल नाम जो था वो मूल नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार भारतीय रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की थी? तो कांग्रेस ने पहली बार भारतीय रियासतों के प्रति अपनी नीति जो घोषित की थी वो किया था नागपुर अधिवेशन। ठीक है, अच्छा नागपुर अधिवेशन की बात करें तो नागपुर अधिवेशन किस सन में हुआ था? ये आपकी 1920 ईस्वी को हुआ था। ठीक है, अध्यक्षता किसने किया था? तो अध्यक्षता किया था वीर राघवाचार्य ने किया था। ठीक है, वीर राघवाचार्य ने किया था। ठीक है, चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजा जनता के लिए बने हैं, राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए नहीं बनी है।
राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसने यह व्यक्तित्व दिया था? देख सकते हैं, राजा जनता के लिए बने, जनता राजा के लिए नहीं। ये जो शब्द प्रस्तुत किया था ये किसने किया था? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, दादा भाई नौरोजी ने यह प्रस्तुत किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत में एक पृथक मुस्लिम राज्य का प्रस्ताव रखा था? भारत में एक पृथक मुस्लिम राज्य का प्रस्ताव जो रखा था वो किसने रखा था? आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, मोहम्मद इकबाल। ठीक है, सर मोहम्मद इकबाल ये हैं आपके। और नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं कि निम्नलिखित में से कहाऊ सदाबहार वन पाया जाता है। यहाँ पर कह सकते हैं, कहाँ कह सकते हैं, तो निम्नलिखित में से कहाँ सदाबहार वन पाए जाते हैं। और सदाबहार जो कि आपके पूरे साल हरे भरे रहते हैं। हरे भरे रहने का कारण यही है कि जो पत्तियाँ और जो कह सकते हैं फूल होते हैं, फूल होते हैं, पत्तियाँ एक साथ नहीं झड़ते हैं। जब पत्तियाँ नई आ जाती हैं पुराने चले जाते हैं, इस हिसाब से कह सकते हैं आपके हरे भरे रहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर तेईस का ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, पश्चिमी घाट। ठीक है, कहाँ पर? आपके पश्चिमी घाट में सदाबहार वनों का विस्तार पाया जाता है। पश्चिमी घाट को एक नाम से बोला जाता है सह्याद्री। ठीक है, सह्याद्री के नाम से भी जानते हैं, ऑप्शन में हो सकता है आ जाए। चलिए अगला है कि भारत के किस राज्य में गन्ने की खेती के अंतर्गत सबसे अधिक भूमि है? गन्ने की खेती देख लीजिए, गन्ने की खाती खेती जो भारत में देखा जाए सबसे अधिक वो आपके उत्तर प्रदेश में ही है। ठीक है, उत्तर प्रदेश में ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला है भारत के निम्नलिखित तटों में से कौन कृष्णा डेल्टा एवं कैप कमोरिन के मध्य स्थित है? कृष्णा डेल्टा एवं कैप कमोरिन के मध्य स्थित है। और यहाँ पर देख सकते हैं कृष्णा डेल्टा, ऐसे आप समझिए जैसे कि ये है, तो कृष्णा जो आपका है, और आपके दूसरा बोला गया है यहाँ पर कौन सा, कैप कमोरिन, यहाँ तक। तो यहाँ पर कृष्णा से लेके आपके इसके बीच जो आपका, इसे हम लोग कोरोमंडल कहते हैं। ठीक है, कोरोमंडल, और कोरोमंडल ऑप्शन में आपका ए दिया गया है। ओके, क्लियर हुआ। चलिए अगला है भारत में आधे से अधिक सोयाबीन का उत्पादन प्राप्त होता है। यहाँ पर भारत में आधे से अधिक सोयाबीन का उत्पादन जो प्राप्त होता है ये कहाँ से, इसका जवाब आप सभी भाइयों को देना है। ठीक है, और आई होप ऐसे प्रश्न आपको पढ़कर भी अच्छा लगा होगा और लग रहा होगा कि अगर ऐसे हम प्रश्न पढ़ते हैं तो हंड्रेड परसेंट जितने भी यहाँ पर एग्जाम है आप क्वालिफाई कर लेंगे। ठीक है, धन्यवाद, जय हिंद।